हमने अभी इससे पहले इसको डिस्कस नहीं किया है, डिस्कस नहीं किया है, लेकिन आप इसको इसलिए सुने कि जब कोई देश, कितना सा देश, आसान भाषा में थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं। राजस्थान की आबादी लगभग साढ़े छह करोड़ है और एक देश जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं उसकी आबादी अभी एक करोड़ भी नहीं पहुंची है। उस इतने से देश ने एक कंपनी को उनके खिलाफ टिप्पणी देने पर अपने देश में से व्यापार समेटने के लिए मजबूर कर दिया। मजेदार स्टोरी होने वाली है। एक आइसक्रीम बेचने वाली कंपनी जिसका नाम है ben and jerry, आप में से लोग वादीलाल को ही जानते होंगे, लेकिन ben and jerry दुनिया के टॉप ब्रांड्स में से एक कंपनी है जो कि अमेरिकन है। इसका मालिकाना हक यूनिलीवर के पास है, यूनिलीवर जो कि ब्रिटिश कंपनी है। आप पूछेंगे गजब कमाल करते हो सर, हैं, कंपनी यूनिलीवर है ब्रिटिश, आप बोलते हैं ben and jerry अमेरिकन। भाई अमेरिकन ब्रांड है और यूनिलीवर ने अभी भी इनको ऑटोनॉमी दी हुई है कि तुम अपनी पहचान अमेरिका से ही रखो, कि तुम अमेरिकन ब्रांड हो, भले ही तुम्हारा मालिकाना हक हमारे पास हो। ठीक है, ज्यादा इसमें कंफ्लिक्ट में मत पड़िए। ben and jerry दुनिया में जानी इसलिए जाती है क्योंकि ये आइसक्रीम तो बेचती है सो बेचती है, बढ़िया इनका मिलियंस ऑफ डॉलर्स में व्यापार है। इंडिया में कहीं ना कहीं कोई दुकान दिख जाए तो मुझे भी बताइएगा। लेकिन इसकी सबसे दुनिया में सैंतीस से अधिक देशों में इसकी आइसक्रीम बिकती है, पहले यूं समझिए आप। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह दुनिया के जितने भी विवादित मुद्दे होते हैं उन पर अपनी राय रखने से नहीं झिझकती है। सबकी अपनी ब्रांडिंग का तरीका होता है। जैसे अगर आपसे कोई कहा जाए कि आप राखी सावंत को, हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना जिनको आप क्यों जानते हैं, बोले साहब ये कुछ भी मतलब बस कुछ भी करने के लिए जाने जाते हैं। ऐसे ही आजकल बहुत सारी अंतरराष्ट्रीय संस्थाओं का हाल हो रखा है कि इनसे बस बयान दिलवा लो, ये बयान वीर हैं। और उसी बयान वीर में ben and jerry अपने बयानों को थोड़ा उच्च कोटि का रखती है। उच्च कोटि का रखते हुए, क्योंकि ये चाहती है कि एडवर्टाइजमेंट पे पैसा खर्च मत करो। देखो दो स्ट्रेटजी हैं, भविष्य में आप भी अगर बड़ा बनना चाहो तो ये स्ट्रेटजी मेरे को पता नहीं क्यों सही सी लग रही है। लोगों ने गजब, आज आप सोचो, आप अखबार में विज्ञापन निकालते हो, फ्रंट पेज जो है ना अखबार का अगर किसी राज्य में निकालना है तो दस पंद्रह लाख का आता है, है ना। उस विज्ञापन का फायदा क्या होता है? विज्ञापन का फायदा ये होता है लोग आपको जान जाते हैं। इसकी जगह आप रिवर्स में कंट्रोवर्सी क्रिएट कर देते हैं। रिवर्स में कंट्रोवर्सी क्या, आप अपने यहां पे बैनर लगा देते हैं कि फला फला जाति के लोगों को हम आइसक्रीम नहीं बेचेंगे, बस आपको इतना ही करना है। फिर तो दे धमाल सोशल मीडिया, दे धमाल अखबार वाले, न्यूज़पेपर, पुलिस, कोई गिरफ्तार कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, और आप पूरे तरह छाए हुए हो। इससे फायदा और नुकसान क्या हुआ? फायदा और नुकसान यह हुआ कि आप किसी के तो विरोधी बने, लेकिन दो के हीरो बन गए, दो के हीरो बन गए, आपका व्यापार चल पड़ा, फ्री में विज्ञापन हो गया। आपने कहा सर जिनके विरोधी बने उनकी वजह से व्यापार पिटा भी तो सही। अरे व्यापार में उतना ही पिटा पिटापन हुआ या उतनी ही पिटाई हुई जितना कि आप विज्ञापन पे पैसा खर्च करते। तो ben and jerry सही मायने में विज्ञापन का तरीका जो अपनाती है वो ये है कि ये किसी भी ऐसे विषय पर बोल देती है। अब आप कहेंगे टू द पॉइंट आइए ना गुरुजी, किस पे बात कर रहे हैं, रुकिए थोड़ा माहौल बनाने दीजिए। जैसे मान लीजिए एलजीबीटीक्यू का मुद्दा है, सेम सेक्स मैरिज का मुद्दा है, ये इन मुद्दों पर अपनी राय रख देता है, बस फिर होने दीजिए controversy. लोग दे कमाल गूगल कर करके। मैंने भी इसके पीछे असल में मतलब गुस्सा मेरे को इस बात पे आ रहा है कि इसके कारण मुझे एक घंटे पढ़ना पड़ गया एक्स्ट्रा। मैंने दे धमाल इसकी पूरी स्टोरी निकाली, मैंने कहा कहां से खोद के निकालो, क्या कहानी है इसकी, हो गया ना विज्ञापन। अब मैं इतने लाखों बच्चों के सामने ये कहानी सुना रहा हूं, लीजिए अब आप में से कुछ क्रिएटिव लोग होंगे, यार जानना तो चाहिए क्या माल है इसका। क्लियर है? आ जाओ अब चलते हैं ben and jerry की कहानी सुनने, है ना। टॉम डिक एंड जेरी नहीं है, ये ben and jerry है। तो साहब बात यह है, ben and jerry एक अमेरिकन ब्रांड है, दुनिया भर में कई जगह इसके आउटलेट्स हैं आइसक्रीम के, दुनिया में लगभग तीन ही जगह इसकी फैक्ट्री है। कोई जीके का क्वेश्चन नहीं है पढ़ने के लिए कि कौन सी जगह फैक्ट्री है, याद कर लें। उनमें से एक जगह फैक्ट्री इजराइल में है। इजराइल में इन्होंने साहब एक तरीका अपनाया। क्या अपनाया? इन्होंने कहा कि इजराइल के अंदर जो वेस्ट बैंक वाला एरिया है, जो कि इजराइल के द्वारा इलीगली ऑक्यूपाइड है, अब जिनको ये मैप में जानकारी नहीं पता है कि ये कहां है, उनको मैं बताऊंगा कि कहां है, लेकिन फिलहाल के लिए आप इसको ऐसे समझिए, जो वेस्ट बैंक वाला एरिया है उस जगह पर चूंकि इजराइल ने इलीगल कब्जा किया हुआ है, तो हम अपनी आइसक्रीम वहां नहीं बेचेंगे। ओ भाई साहब, न्यूज बन गई। न्यूज ऐसी बन गई कि इनको कुछ नहीं करना था। देखिए इन्होंने क्या ट्वीट किया, मैं आपको बताता हूं, इस स्टोरी में मजा आएगा। दो तरह के पक्ष हैं इसके। आपको जो लेसन सीखना है, एक तो मैंने मार्केटिंग स्ट्रेटजी सिखा दी, इसके लिए आप थैंक यू बोल दीजिएगा भविष्य में अगर आप बिजनेसमैन बन जाएं। दूसरा, मार्केटिंग स्ट्रेटजी के अलावा जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूं वो कुछ और मुद्दा है। हाँ, आप इस बात को ऐसे भी देख सकते हैं, इंडिया में भी ऐसे बहुत सारे क्रांतिवीर हैं जो फुटेज के लिए कुछ भी बयान देकर के निकल लेते हैं, उसके बाद में आप लपेटते रहिए, उनका पूरा टीआरपी सेट हो चुका है, फिर आप कहीं ना कहीं और कुछ भी नहीं तो बिग बॉस में तो बुला ही लेंगे, है ना। एनीवे, तो साहब यहां पर आप देखिए, ये न्यूज आपको दिखाई देती है यूनिलीवर की कहानी, बीडीएस मूवमेंट, इसके बारे में भी बताऊंगा। बीडीएस ये मतलब बैचलर्स इन वो है ना, डेंटिस्ट्री क्या होता है वो नहीं है, ये ये कुछ और है। बीडीएस मूवमेंट सिखाएंगे अभी। अब क्या है कहानी, ये है ben and jerry की आइसक्रीम। Ben and jerry ने अपने द्वारा एक ट्वीट किया, कब की कहानी है? 19 जुलाई 2021 की। टेक्निकली समझिए, देखिए कितना स्मार्ट डिसीजन है। आपको क्या लगता है ये लोग बस यूं ही मन में आया, बिल्कुल कपिल शर्मा की तरह कि आज रात को थोड़ी ज्यादा पी ली तो चलो आज सरकार को गाली दे लेते हैं, फिर अगले दिन सुबह माफी मांग लेंगे कि कल मैंने हाइक हो गया था, मैं ज्यादा पी ली थी। वो वाला हिसाब नहीं है इनका, ये पूरी तरह कैलकुलेटेड तरीके से चलती है कंपनियां। 19 जुलाई 2021 में जब दुनिया कोरोना काल से ग्रसित थी, आइसक्रीम की बिक्रियां वैसे ही नहीं हो रही थी, इनने कहा चलो कुछ तूफानी करते हैं। 2021 में तूफानी क्या किया, Ben and Jerry will end sale of our ice cream in occupied Palestinian territory.
हो गया। अब देखो, पैलेस्टीनियन टेरिटरी में आइसक्रीम बेचना बंद करेंगे ये, ठीक है साहब। पैलेस्टीनियन टेरिटरी बोले तो समझाता हूं मैं, ये ben and jerry का प्लांट है, मैं दिखा दूंगा कितनी बड़ी आइसक्रीम का प्लांट है, ये देख लीजिए। और मैं क्रेडिट पहले बिजनेस इंसाइडर को दे देता हूं, पता चले ये कॉपीराइट मार दे, ठीक है।
Flavors,
तो ये यहां पर आप देख सकते हैं बड़ी फैक्ट्री वैक्ट्री है, बढ़िया मतलब कंपनी है ये, है ना। ये बैकग्राउंड में चलने देंगे, थोड़ा फील सही सा आएगा आपको। फिलहाल के लिए बायकॉट, डिस डिसइन्वेस्टमेंट और सैंक्शन, ये बीडीएस मूवमेंट है, इसके बारे में बताएंगे। फिलहाल के लिए इजराइल का मैप आप भी अपने मोबाइल में खोल लीजिए, आपके पास में जो रखा हुआ इंटरनेशनल मैप है उसमें निकाल लीजिए। देखो बेटा, जब हम इजराइल को देखते हैं तो इजराइल की कहानी आप सबको पता है कि पहले यहां पैलेस्टाइन यानी फिलिस्तीन हुआ करता था। यहूदियां, यहूदी जो थे वो जर्मनी से निकल करके यहां बसने आए। धीरे धीरे उन्होंने पूरे क्षेत्र के अंदर जहां जहां उनके निवास के स्थान दिए गए थे जीती हुई देशों के द्वारा, उन्होंने अपने कब्जे करने शुरू किए। फिलिस्तीन सिमट करके इतनी सी जगह में रह गया। जिस जगह पे रह गया उस जगह का नाम वेस्ट बैंक है। वेस्ट बैंक, आप में से कमेंट बॉक्स में जल्दी से मुझे बताओ कौन सी नदी का पश्चिमी किनारा है। आपको अधिकांश बार मैंने ज्योग्राफी में यह चीज बताई है। यहां पर ये जो जगह दिख रही है, यहां पर एक नदी बहती है, उस नदी के पश्चिमी किनारे को वेस्ट बैंक कहते हैं। इस वेस्ट बैंक पर इजराइल ने अपना कब्जा अधिकांश जगह पर किया हुआ है। लगभग 10 लाख इजरायली यहां रहते हैं, लेकिन फिलिस्तीन भी इसी जगह पर अपनी जगह बनाकर रखा हुआ है। पैलेस्टीनियंस जो हैं या तो वो वेस्ट बैंक में पाए जाते हैं, या गाजा पट्टी में पाए जाते हैं, या गोलन हाइट्स में पाए जाते हैं, लेकिन उनकी जगह यानी उनका देश या उनकी आइडेंटिटी बहुत ही सीमित रह गई है। हाँ जी, तो जॉर्डन रिवर है, कमेंट बॉक्स के अंदर आ चुका है। अब ध्यान से सुनिए साहब, हुआ क्या, इनने कहा कि साहब मैं वेस्ट बैंक के अंदर आइसक्रीम नहीं बेचेंगे। यही है ना ट्वीट, देखिए आप एक बार, ट्वीट क्या है कि पैलेस्टीनियन ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरी। पहले तो इनको भी क्लियर कर देना चाहिए कि पूरा की पूरा पैलेस्टाइन ही इजराइल बन चुका है अब, क्योंकि अब उसको देखने के बाद कहीं जगह मिलती नहीं है। फिर भी वेस्टर्न, ये वेस्टर्न साइड क्या बोला मैंने यार, भूल गया। हाँ, वेस्ट बैंक जो बोल गया, वेस्ट बैंक और गोलन हाइट्स और ये जो गाजा पट्टी है, इनको आप एक तरह से पैलेस्टीनियन एरिया मान सकते हैं। इन्होंने कहा कि इजराइल ने जहां जहां इलीगल कब्जे किए हुए हैं हम वहां पर अपनी आइसक्रीम नहीं बेचेंगे। चलो ये तो मुद्दा समझ में आ गया। अब होना क्या था, होना था इजरायलियों का विरोध, और इजरायलियों ने विरोध किया। भैया मैडम चाय बनाना भूल गई, उनको याद कराओ। तो साहब अब होना क्या था कि इजरायलियों का विरोध होना था। इजरायलियों का विरोध हुआ और इतना गजब तरीके से हुआ कि इजरायली उस आइसक्रीम को जहां देखते उठाते और उसको डस्टबिन में डाल देते। सारी मॉल्स और दुकानों पर इजराइल के इस प्रोडक्ट का बायकॉट होना शुरू हुआ। आपके दिमाग में एक सवाल बनेगा, सर एक बात बताओ, इजराइल में बायकॉट हुआ तो इससे तो नुकसान हुआ ना ben and jerry का, आपको हंसी आएगी जानकर, आपको पता है ben and jerry के ओवरऑल सेल में 20% का इजाफा हो गया। ये अपने आप में एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी वाले भी पढ़ लें इस न्यूज को। ben and jerry की सेल 20% इंक्रीज हो गई। क्यों इंक्रीज हो गई वो मैं आपको बताऊंगा अलग से, लेकिन फिलहाल के लिए ये मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। क्यों? क्योंकि फिलिस्तीन के समर्थन में दुनिया के अंदर बड़ी मात्रा में मुसलमान रहते हैं जो कि फिलिस्तीन का समर्थन करते हैं। उनको तो अपना फेवर वाला ब्रांड लग गया ben and jerry, ये तो हमारा अपना है। क्यों? क्योंकि यहूदी हमारे दुश्मन है। तो बोले फिर यहूदी दुश्मन है और यह यहूदियों का विरोध कर रहा है। तो देखो इसने एक तीर से दो निशाने क्या किए। इसने एक तीर से दो निशाने ये किए कि एक करोड़ लोग अगर आइसक्रीम नहीं भी खाएंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, उनकी एवज में दुनिया के अगर 140 करोड़ लोग हमारी आइसक्रीम खाना शुरू कर दें तो। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तगड़ा गेम खेला। इस तगड़े गेम के अंदर इनकी सेल में 20% का इजाफा हो गया। लेकिन ये अपने आप में एक स्ट्रेटजी हो, ये तो मेरा कंक्लूजन है, लेकिन आपको जिस एंगल से देखना चाहिए वो ये है कि इस कंपनी को इजराइल से अपना व्यापार बंद करके ही जाना पड़ गया। जुलाई 21 की ये न्यूज है, उसके बाद से लेके आज आप न्यूज क्या पढ़ रहे हैं, जरा न्यूज पर फोकस करें। न्यूज ये है कि भाई साहब ben and jerry ने अपना पूरा व्यापार इजराइल में समेट लिया है, छोड़ छाड़ करके चल दी है। दुनिया में तीन ही जगह फैक्ट्री थी, उनमें से एक फैक्ट्री इसकी इजराइल में थी, उसको अब बेच बाच के निकलना पड़ गया है। किसको बेचा? इनके लोकल पार्टनर को, जो कि इजराइल में इनकी फ्रेंचाइजी लिया हुआ था, उसका नाम कुछ तेल अंजीर वंजीर करके है, उसको ये अपना माल बेच करके निकल लिए हैं। इन्होंने कहा है कि भाई अब हमसे ना हो पाएगा, हम निकल रहे हैं। हाँ, तेल अंजीर नहीं है, अभी जिंजर है, ठीक है ना। तो अभी जिंजर करके कोई कंपनी है, उसको इन्होंने अपना माल बेच दिया है। ये है ben and jerry विवाद, जिसके चलते आपको दो कंक्लूजन निकलते हैं, एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का और दूसरा ये कि जब कोई देश किसी ब्रांड के विरोध में पूरी तरह उतर आए तो उस देश के नीतियों के चलते, बहुत जगह आपने देखा है कि जब भी कोई बड़ा ब्रांड चाइना के खिलाफ कुछ बोलता है, पूरा चाइना एक हो जाता है, उस ब्रांड को वहां से निकल के भागना पड़ता है। इंडिया को भी यह चीज समझनी चाहिए, जब भी कोई ऐसा बयान आए, अभी हुआ था रिसेंटली हुंडई के द्वारा पीओके के अंदर एक बयान दिया गया था, हमने खूब जबरदस्त तरीके से हुंडई को बायकॉट किया, फाइनली उन्होंने माफी मांगी, लेकिन हम लोग थोड़े दिलेर ज्यादा हैं, हम माफ करके कहते हैं कि ठीक है अब कोई नहीं, सॉरी बोल रहा है ना। एक, एक ब्रिटानिया का एडवर्टाइज आया करता था शायद, जिसमें एक भाई बहन हुआ करते थे, जिसमें एक भाई बोलता है कीचड़ लग जाने का, सॉरी बोल रहा है, है ना। तो हमारे यहाँ पे चलता है ये, सॉरी बोल तो दिया ना, चल लेट बाई बी, बी बाई बी, है ना, ठीक है। मैडम आप लग रही है चौराहे से चाय लेने चली गई थी।
आपका पति क्लास ले रहा है मध्यरात्रि में, आपको फर्क नहीं पड़ रहा है। हाँ जी, तो उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। आप हालत देखिए हमारी ग्रीन टी में पानी पानी के अंदर केवल डिप करना होता है, उसमें भी समझ रहे हैं कितना संघर्ष करके आप लोगों को पढ़ाता है, और एक आप हो कि कुछ करते ही नहीं हो यार, हद है। सेशन वेशन शेयर वेयर करो यार। चलो ठीक है, तो क्लियर है कुल मिलाकर के बात समझ में आ गई आप सारी बातें। वेस्ट बैंक का इतिहास क्या है, गूगल पर ankit avasthi डाल के सर्च कर लेना, कई बार पढ़ाया हुआ है, ठीक है, मिल जाएगा कहीं ना कहीं। चलिए आगे, यूपीएससी कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं। प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट एनालिसिस होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।